तो लोगों को दो करोड़ रोजगार देने की बात थी, खत्म, कहीं कुछ भी याद नहीं। महिलाओं की सुरक्षा, महिला की सुरक्षा का भी वादा था, तो क्या महिलाओं की सुरक्षा इन्होंने की है? आज की तारीख में हर तीन मिनट में महिलाओं पर अत्याचार होता है, सेक्सुअल असॉल्ट होता है, उन पर जो हालत उनकी है वो बद से बदतर होती चली जा रही है। अगर हम देखें तो हर आठ मिनट में देश की हालत यह है कि शोषित पीड़ित समाज की एक बहन बेटी के साथ में बलात्कार होता है और उसकी हत्या होती है। निर्भया कांड के बाद सरकार ने एक कमीशन बनाया, उस कमीशन के बाद कानून में बदलाव किया गया और उस बदलाव के बाद में कानून और सख्त किया गया, लेकिन महिलाओं पर होने वाले अत्याचार दिन प्रतिदिन बढ़ते चले जा रहे हैं। कहीं भी महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं, ना वो अपने घर में सुरक्षित हैं, ना गांव में सुरक्षित हैं, ना स्कूलों में सुरक्षित हैं, ना हॉस्टल में सुरक्षित हैं, न ही वो सरकारी विभागों में, प्राइवेट जो संस्थान है उनमें कहीं महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं। सड़कों पर चल रही है वहां सुरक्षित नहीं है। कितने ही घटनाएं आपने देखी होंगी कि चलते हुए लड़की, अभी तो मैं कल ही देख रहा था कि लड़की बेचारी शायद ग्यारहवीं का इम्तिहान देने जा रही थी, नौवीं का या ग्यारहवीं का, और उसका गला काट कर मार दिया गया। न्यूज़पेपर में था ना, भारत टाइम्स में मैंने देखा बाकायदा, न्यूज में भी दिखाया। इसी तरह से कितने ही कर जब तक बच्चा छह साल का होता है तब तक मां की तरह ही उसकी देखभाल करना, उसके टीकाकरण का पूरा इंतजाम करना, मां के भी टीकाकरण की व्यवस्था करना, और जब डिलीवरी होने का समय हो उस समय उसके लिए एम्बुलेंस इत्यादि की पूरी मेडिकल उसकी जो है व्यवस्था करना, ये सारा का सारा उसका काम है। तीन साल से लेकर पांच साल तक के बच्चों को प्री स्कूल जो एजुकेशन है वो देना उनका काम है। इसके साथ साथ जहां गांव पर एक हजार जो आबादी है, एक हजार की आबादी पर एक आंगनवाड़ी और एक सहायिका है, तो वहां उनका काम यह भी है कि गांव-गांव में घर-घर में जाके वो जो किशोरी बच्चियां हैं, टीनेजर्स बच्ची हैं और महिलाएं हैं, उनको बढ़ती उम्र के साथ साथ क्या-क्या परिवर्तन आते हैं शरीर में, उन सब के विषय में जानकारी देना ये उनका काम है। इक्कीस इक्कीस रजिस्टर्ड उन्हें मेंटेन कर, करने पड़ते हैं प्रतिदिन, और उनको वेतन क्या दे रहे हैं आप? चार हजार, सहायिका को तीन हजार, कहीं ढाई हजार, कहीं पांच हजार, ये हालत कर रखी है। तो महिलाओं का इतना बड़ा संगठन और उसकी तरफ आपको कोई ध्यान नहीं है। उनके जो कम से कम मिनिमम वेज तो उन्हें देना चाहिए था, वो भी उन्हें नहीं मिल रहा। इसके साथ साथ जो मिड डे मील है वो केंद्र सरकार की व्यवस्था है, उस मिड डे मील में जो महिलाएं खाना बनाती हैं मात्र एक हजार रुपए, सिर्फ एक हजार रुपए पर मंथ उनको दिए जाते हैं। क्या होता है एक हजार में, तीन हजार में, चार हजार में? कभी सोचा है कभी सरकार ने सोचा है कभी? माननीय मोदी जी ने इस पर ध्यान दिया है कभी? भाजपा के नेताओं ने ध्यान दिया है इस पे? कांग्रेस के नेताओं ने कभी ध्यान दिया है इस पे? कभी नहीं ध्यान दिया। इसके साथ साथ इनका वादा था कि हम किसानों की स्थिति जो है जो खेती बाड़ी है उसको, उसका विकास करेंगे। अत्याधुनिक अत्याधुनिक जो सुविधाएं हैं उसका इस्तेमाल करके किसान की आय बढ़ाएंगे। और अब कह रहे हैं 2022 तक दुगनी करेंगे। अब भैया तुमने जो है नेताओं ने अपनी तो कर ली, अभी अभी कुछ दिन पहले नेताओं की जो आ, वो सैलरी है वो दुगनी हो गई, और किसानों की 2022 में करोगे? तो ये जो इस तरह के इन्होंने वादे किए हैं, सिर्फ और सिर्फ इनके वादे हैं। इनका वादा ही था ना कि प्रदूषण मुक्त भारत बनाएंगे, गंगा और यमुना और नदियों को प्रदूषण से मुक्त करेंगे। हजारों करोड़ रुपए गंगा और यमुना की सफाई के लिए हजम हो गए, लेकिन न तो गंगा साफ हुई न यमुना साफ हुई। और यहां तक कि अपने बनारस जो उनका क्षेत्र है, संसदीय क्षेत्र है, माननीय मोदी जी ने जो 80 घाट है उस पर जाकर खुद फावड़ा चलाया था, अपने आप को जो है एक बड़ा स्वच्छता का मसीहा, प्रदूषण को मुक्त करने का मसीहा घोषित करने की जिन्होंने कोशिश की, नौटंकी करने में, ड्रामे करने में वो सबसे नंबर वन है। तो जो 80 घाट पर किया, आज जाकर देख लीजिए रिपोर्ट कि जितना गंदा वो उस समय था, आज उससे भी ज्यादा गंदा 80 घाट पर गंगा का पानी हो गया। तो साफ नहीं हुई और मैली हो गई। वो एक गाना है ना उसका जो है, राम तेरी गंगा मैली का, राम तेरी गंगा मैली हो गई पापियों के पाप धोते धोते। तो दिन प्रतिदिन गंदगी बढ़ती चली जा रही है। ये इनका वादा है। एक नहीं, न जाने कितने ही इन्होंने वादे किए लोगों से, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ झूठ बोला। एक पिक्चर का गाना मुझे याद आता है, दुश्मन पिक्चर है राजेश खन्ना साहब की, बड़ा बढ़िया उसमें एक गाना है, लेकिन इन पर पूरी तरह से लागू होता है। वादा तेरा वादा, वादे पे तेरे मारा गया, बंदा मैं सीधा सादा। मैं इसको यह कहूंगा कि मैं ही बंदा सीधा सादा नहीं, इस देश की सीधी सादी जनता, वादे पे तेरे मारी गई सीधी सादी जनता, इस देश की मोदी जी कुछ करो, इस देश का बेड़ा गर्क करने से पहले सौ बार सोचो और सिर्फ उतने ही वादे करो जितने पूरे कर सकते हो, वरना करो मत। आप ही ने तो कहा था मोदी जी, किसी ने नहीं कहा आपसे, आप ही ने तो कहा था साठ साल का राज एक तरफ और मुझे साठ महीने दीजिए। साठ महीने आपने मांगे थे, किसी और ने नहीं मांगे, आप ही ने कहा था साठ महीने, तो साठ महीने में सारा सब कुछ कर देना चाहिए था, तो साठ में से अड़तालीस महीने तो चले गए, लगभग अड़तालीस महीने चले गए, और बाकी जो रह गए हैं बारह तेरह महीने, इनमें भी आप क्या कर पाएंगे ये सबको मालूम है, क्योंकि आप सिर्फ बोलते ही बोलते हैं, भाजपा सरकार सिर्फ बोलती ही बोलती है, करती कुछ नहीं है, केवल वादे करती है, काम नहीं करती है। भ्रष्टाचार बढ़ता रहे, लोग मरते रहें, लोगों को दो वक्त की रोटी मिले ना मिले, आप पे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं तो सिर्फ यही कहूंगा कि ये वादों की और जुमलों की सरकार है। और अमित शाह जी, उन्होंने कहा भी था एक जगह कि वो तो एक जुमला था, अच्छे दिन एक जुमला था। इसके साथ साथ इनके एक और मंत्री ने कहा था जो मध्य प्रदेश से हैं, उन्होंने यह कहा था कि नहीं, जो अच्छे दिन है वो उसे आने में 25 साल लगेंगे। भाई ये बात तुम उसी समय बताते ना जिस समय वादा करे कि 25 25 साल लगेंगे, तब पब्लिक बताती है आपको कि कैसे जो है आप अच्छे दिन का सपना दिखा के यहां सत्ता में बैठ जाएं। और तैयार रहना, 2019 का जो इलेक्शन है उसमें सरकार, सरकार को, भाजपा सरकार को आपको ये जो जनता है देश की बहुत अच्छी तरह से जवाब देगी। भूली नहीं है कोई भी जनता। बेरोजगार युवा जो आज की तारीख में बुरी हालत में है, जो रोजगार के लिए तरस रहा है, जिसकी सारी पढ़ाई, जिसकी सारा समय बेकार तुम लोग, आप लोगों ने कर दिया, उस सबको भूला नहीं है। यही युवा जिसे आप सबसे बड़ी ताकत कहते हो, यही युवा आपको बताएगा। वही किसान, वही मजदूर जिससे आपने झूठे वादे किए हैं, वही आपको बताएगा।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।